हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका फिर से हमारे चैनल Padho India पर। इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा पाँच की हिंदी की कार्यपत्रक नंबर 28 और हमें करना है vyakaran का कार्य। चलिए शुरू करते हैं इस कार्यपत्रक को हल करना। प्रश्न नंबर एक में आपको बताया गया है, वे शब्द जो सुनने में लगभग एक से प्रतीत होते हैं लेकिन उनके अर्थ भिन्न होते हैं, श्रुतिसम भिन्नार्थक शब्द अथवा मिलती जुलती आवाज़ वाले शब्द कहलाते हैं। बच्चों, इसमें आपको बताया गया है कि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सुनने में लगभग एक जैसे लगते हैं लेकिन उनके मतलब अलग-अलग होते हैं। जैसे चित्र में देखिए, ये चित्र है हंस, इसमें एक शब्द दिया गया है हंस और एक शब्द दिया गया है हंस, लेकिन इन दोनों के ही अर्थ अलग-अलग हैं। दूसरे चित्र में ग्रह और गृह दो शब्द दिए गए हैं और दोनों के ही मतलब अलग-अलग हैं। अब चलिए प्रश्न का काम करते हैं। शब्दों के सही अर्थ के सामने सही का निशान लगाएं। यहाँ पर आपको एक शब्द दिया गया है और इसके सही अर्थ के सामने आपको सही का निशान लगाना है। जैसे वक्ष का मतलब होता है छाती, अनिल का मतलब होता है वायु, श्याम का मतलब होता है काला, समान का मतलब होता है बराबर और शोक का मतलब होता है दुख। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न नंबर दो, चित्र के सही नाम पर गोला लगाइए। अब यहाँ पर आपको चित्र दिए गए हैं और उनके साथ में दो शब्द दिए गए हैं। आपको चित्र को देखकर सही नाम पर गोला लगाना है। पहला चित्र है अली का यानी मधुमक्खी का, दूसरा चित्र है तुरंग यानी घोड़े का, तीसरा चित्र है कपाट, किवाड़ या दरवाज़ा, यह चित्र है पानी का और यह चित्र है पत्ता का। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं, सही शब्द रिक्त स्थान में लिखें। अब आपको सही शब्द भरने हैं। पहला देखिए, वह नदी की ओर चली गई। दूसरा, राम की दशा ठीक नहीं है। तीसरा, सीमा को आम का अचार पसंद है। चौथा, प्रतीक्षा ने अपना गृह कार्य पूरा कर लिया है। पांचवा, उसका परीक्षा परिणाम देखकर सब स्तब्ध रह गए। प्रश्न नंबर चार क्या है, इसमें आपको वाक्य में प्रयुक्त गलत शब्द को रेखांकित करना है और उसके स्थान पर सही शब्द को बॉक्स में लिखना है। बच्चों, इन शब्दों इस देखिए, इन वाक्यों में कोई एक शब्द गलत दिया गया है। जैसे पहला देखिए, एक चिड़िया ने रोशनदान में अपना नीर बनाया है। इसमें नीर गलत शब्द दिया गया है, सही शब्द है नीड़ यानी घोंसला। दूसरा, हमें दिनों की मदद करने के लिए सदैव तत्पर रहना चाहिए। दिनों गलत है, इसके बदले होना चाहिए था दीनों। दीनों का मतलब होता है कमज़ोर लोग। फिर थर्ड देखिए, कक्षा में कुल बीस बच्चे उपस्थित थे। यहाँ पर कुल गलत है, इस वाले कुल का मतलब होता है नदी का किनारा, इसके बदले आएगा कुल यानी टोटल। फोर्थ देखिए, हमें अपने माता-पिता की आज्ञा की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। अपेक्षा गलत शब्द दे रखा है, इसके बदले सही शब्द आएगा उपेक्षा। उपेक्षा का मतलब होता है कि उनकी आज्ञा का उल्लंघन नहीं करना चाहिए।
फिफ्थ देखिए, पांचवा, भारतीय टीम को जीत के लिए मात्र एक रन की आवश्यकता थी। इस वाले मातृ का शब्द होता है माता, यह गलत है, इसके बदले यह शब्द आएगा मात्र। मात्र का मतलब होता है केवल, यानी जीतने के लिए केवल एक रन की आवश्यकता थी। प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं, निम्नलिखित शब्दों से वाक्य बनाकर इनके अर्थों में अंतर स्पष्ट करें। यहाँ पर दो दो शब्द दिए गए हैं, आपको उनको देख करके उनके सही अर्थों को लगा करके इनके वाक्य बनाने हैं। पहला देखिए, क्रम यानी बारी, सभी बच्चे क्रम से आएं। दूसरा शब्द है कर्म यानी काम करना, हमें अपना कर्म करते रहना चाहिए। पूर्व, पूर्व का मतलब होता है पहले की तरह, पूर्व की तरह व्यवहार मत करो। फिर है पूरब, पूरब एक दिशा होती है, सूरज पूरब से निकलता है। कहा, कहा का मतलब होता है कहना, राम ने कहा कि वह कल आएगा। कहाँ, हम कहाँ जा रहे हैं। निश्चित, निश्चित का मतलब होता है पक्का हो जाना, हमारी जीत निश्चित है। फिर शब्द है निश्चिंत, निश्चिंत का मतलब होता है चिंता मुक्त हो जाना, निश्चिंत होकर सो जाओ। उदार, उदार का मतलब होता है दयालु, रीना बहुत उदार महिला है। उधार, उधार का मतलब होता है कर्ज, मुझे कुछ रुपए उधार दे दो। फिर एक शब्द है आदि, आदि का मतलब होता है एटसेट्रा, और हम लिखते हैं आम, सेब, केला आदि फल हैं। दूसरा शब्द है आदि, आदि का मतलब होता है किसी को किसी की आदत जब पड़ जाती है तो हम कहते हैं वह उसका आदि है, जैसे अमन आराम करने का आदि है।